second question is find the remainder when x cube minus a x square plus 6x minus a is divided by x minus a so divide करके देख लेते हैं x minus a यह हमारा x cube minus a x square plus 6x minus a so पहला term देखेंगे x square से multiply करेंगे इस term में क्या हो जाएगा हमारा x cube x square यहाँ पर minus a यह हो जाएगा a x square सब stretch करने पर value क्या हो जाएगी sign change हो जाएगा and यह cancel हो जाएगी यह value भी cancel हो जाएगी क्या हो जाएगा 6x minus a अब 6x में हम किस नंबर से multiply करेंगे तो obviously 6 से multiply करेंगे तो यह हो जाएगा 6x minus 6a सो सब stretch क्या sign यहाँ पर यह cancel हो जाएगा यह sign change हो जाएगा plus 6a minus a so plus 6 6a minus a will be 5a so our remainder will be 5a यह हो जाएगा हमारा answer so third question हमारा check whether 7 minus 3x is factor of 3x cube plus 7x so हमें इसमें पता करना है कि 7 minus 3x जो है वो 3x minus 7x square का factor है या नहीं तो कैसे find out करते हैं कैसे पता करते हैं इसके लिए क्या है हम पहले डिवाइड करेंगे और अगर हमारा remainder जो है वो 0 के equal आ जाता है जीरो आ जाता है तो वो जो हमारा यह दिया हुआ है value वो इसका factor होगा बट अगर remainder 0 नहीं आता है तो उसका factor नहीं होगा करके देख लेते हैं इसे हम 3x-7 भी लेग सकते हैं for the convenience यहाँ पर 3x क्यूब है हम 3x से कर दें हम अगर x स्कुएर से हमारा यह value क्या हो जाएगी 3x क्यूब के बराबर हो जाएगी तो यह हो जाएगा 3x cube and then minus 7 में x स्कुएर से multiply किया हमारी value क्यों हो जाएगी minus 7x स्कुएर कि सब्स्ट्रेट करेंगे साइन चेंज हो जाएगा plus and यह जाएगा 7x स्कुएर plus 7x यहाँ पर 3x से यहाँ पर 7x स्कुएर है डिवाइट करके देख लेगे कि कि किस नंबर से हमें मुल्टिप्लाइ करना है पर 3x जाएगा 7 by 3x से मुल्टिप्लाइ करेंगे जाएगा 7x स्कुएर and यह पॉसिटिव वैल्यू है यह नेगेटिव वैल्यू है तो हमारा सब्स्ट्रेट कर देंगे यह पॉसिटिव हो जाएगा 7 प्लस 49 अपॉन 3x यह वैल्यू हो जाएगे हमारी 20x अब 20x से यहाँ पर है 3x 3x में हम 3 6 जाएगा 6 टाइमस में ले जाएगे तो हमारा क्या हो जाएगा 18x जैने 6 का मुटिप्लाइ सेवन में करेंगे 42 माइनिस कर दिया अभी यह हो गया हमारा 2x पॉसिटर प्लस 42 तो कॉमन ले लिया x प्लस 221 तो यह रिबेंडर बच किया हमारा रिबेंडर क्या आना चाहिए था 0 तभी यह फैक्टर प्रोफ हो था बट हमारे मैंने 0 नहीं आया तो यह एक फैक्टर नहीं है